हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Rohini classes में। तो आज हम क्लास फोर के ईवीएस का CHAPTER-12 पढ़ेंगे, जिसका नाम है कैसे कैसे बदले घर। तो घर की स्थिति जो है वो कैसे बदली, इस चैप्टर में हम इस चीज़ का स्टडी करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के प्रारंभ करते हैं।
मैं हूँ चेतन दास। सालों पहले मैं तुम्हारे जैसे छोटे छोटे बच्चों को पढ़ाता था। आजकल अपने बीते हुए दिनों के बारे में लिखता हूँ। आज मैं तुम्हें अपने बारे में बताता हूँ। एक बड़ा बदलाव, बात तब की है जब मैं नौ वर्ष का था, समझो लगभग साठ साल पहले, ठीक है। उस समय हम डेरा गाजी खान में रहते थे। अब वह जगह पाकिस्तान में है। तो डेरा गाजी खान कहाँ है? वो पाकिस्तान में है। तो आसपास बहुत गड़बड़ हो रही थी, पर उस समय मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया था। बस बाबा ने बताया कि हमें अपना गांव छोड़कर दूसरी जगह जाना था। मुझे अपना घर, अपना गांव छोड़ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। तो ये बात तब की हो रही है जब भारत पाकिस्तान अलग हुआ था। तो भारत पाकिस्तान जब अलग हुआ तो सीमाएं भी जो है वो अलग अलग हुई। तो जो पाकिस्तान की सीमा में चले गए तो वो जो है उन्हें पाकिस्तान जाना पड़ा, और जो भारत के थे उन्हें भारत आना पड़ा। तो यही चीज़ इसके बारे में डिस्कस हो रही है, साठ साल पहले की बात हो रही है। तो क्या हुआ, वही तो थे मेरे दोस्त, मैं, बाबा, अम्मा, मेरे तीन छोटे भाई और आसपास के बहुत सारे लोग रेलगाड़ी में बैठकर दिल्ली आ गए। लोग बातें करते थे कि हमारा देश दो हिस्सों में बट गया, भारत और पाकिस्तान। भारत में रहने वाले बहुत सारे लोग भी पाकिस्तान चले गए थे। हम कुछ दिन कैंप में रहे और कैंप में एक बड़े से मैदान में बड़े बड़े तंबू लगाकर बना था कैंप। एक नई शुरुआत, जब वो जब वो दिल्ली आए तो वो उन्होंने जो है वो एक नई शुरुआत की। तो एक दिन बाबा ने बताया कि हमें सोहना गांव की ज़मीन मिली है, अब हम वहीं अपना घर बनाएंगे। मैं बहुत खुश था। बाबा और अम्मा ने मिलकर घर बनाया। हम बच्चे भी कहाँ पीछे रहने वाले थे। बाबा ने पास से ही मिट्टी खोदी, हमने परात भर भर कर माँ को पकड़ाई। गुड़िया ने अम्मा के साथ मिलकर उसमें भूसा मिलाया। बाबा ने दीवारें बनाई। तो देखिए, जब भारत पाकिस्तान अलग हुआ तो लोगों को कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ा, लेकिन फिर भी लोग जो है वो एक इकट्ठे होके जो है वो घरों का निर्माण कर रहे थे और एक साथ रहने की कोशिश कर रहे थे। तो देखिए घर बना रहे हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं कि हम आसपास के घरों से गोबर ले आए और अम्मा ने उसे मिट्टी में मिलाया और ज़मीन पर लिपाई की, बिल्कुल वैसे ही जैसे वे पुराने घर में करती थी। और अम्मा कहती थी कि इससे मिट्टी में कीड़े नहीं लगते। तो इससे क्या पता चला कि गोबर से लिपाई करने पे मिट्टी में कीड़े नहीं लगते, ये बहुत अच्छी बात है। बस अब छत बनानी बाकी थी। बाबा ने लकड़ी के फट्टे जोड़ जोड़ कर एक फ्रेम बनाया और उसे चारों दीवारों पर टिका दिया। लकड़ी को दीमक ना लग जाए इसके लिए नीम और कीकर की लकड़ियाँ जो है इसकी फ्रेम बिछा दी।
अम्मा ने पुरानी बोरियों पर इसे बिछाकर मिट्टी का लेप कर दिया। तो देखिए जो है दी दीमक जो है नीम और कीकर की लकड़ियों में दीमक नहीं लगते, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। देन आगे बढ़ते हैं कि आसपास के ज़्यादातर सभी घर ऐसे बने थे, पर मुझे जो है अपना घर सबसे अच्छा लगता था, वह बिल्कुल हमारे पुराने घर जैसा था। तो देखिए ये जो सोहना गांव है वो हरियाणा में है और नक्शे में हरियाणा मतलब दिल्ली से जस्ट सटा हुआ है हरियाणा। तो जहाँ दिल्ली दिखेगा आपको मैप में, तो वहीं जस्ट बगल में हरियाणा भी स्थित है। अब बात करते हैं मकान में बदलाव। तो बहुत मतलब समय बहुत जल्दी बीत गया, मेरी पढ़ाई पूरी हो गई, नौकरी भी लग गई। अम्मा बाबा चाहते थे कि मैं शादी कर लूँ। सोचा शादी से पहले घर की थोड़ी मरम्मत करवा लें, एक कमरा और डलवा लें। शहर में सीमेंट का बहुत चलन था, कहते थे इससे मकान में मजबूती रहती है। मैंने बाबा और अम्मा की सलाह से नए कमरे की छत जो है वो लोहे और सीमेंट से पक्की बनवाई। बाज़ार में तब कच्ची ईंटें भी मिलती थी। कमरे की दीवारों पर हमने इन ईंटों से बनवा ली और इससे यह फ़ायदा हुआ कि इन्हें हर हफ्ते लीपना नहीं पड़ता था। तो देखिए कैसे चेंजेस आए कि पहले मिट्टी के घर बने, देन अब सीमेंट के घर बन रहे हैं, है ना। तो साल में एक बार इन दीवारों को चूने से पुताई कर लेते थे। हमने आंगन में छोटी सी पक्की रसोई भी बनाई। उसमें से एक तरफ मिट्टी का चूल्हा बना था और दूसरी तरफ बर्तन रखने की जगह। अब फिर मेरी शादी हो गई है ना। मेरी पत्नी सुमन इसी घर में दुल्हन बनकर आई। वह रसोई में नीचे बैठकर रोटियां पकाती और पूरा परिवार चटाई में बैठकर एक साथ खाना खाता। सच में वे दिन भी क्या दिन थे। गांव के लोग तब टॉयलेट के लिए खेतों में जाते थे और कुछ लोगों ने इसके लिए घर में ही इंतज़ाम किया हुआ था। हमने भी वैसा ही किया। पिछवाड़े में कच्ची ईंटों को लगाकर एक छोटा सा टॉयलेट बनवा लिया। तो देखिए चेतन दास बताते हैं कि घर का टॉयलेट जो है उसकी सफाई के लिए मलमूत्र को उठाने के लिए बस्ती के लोग आते थे और उन्हें घर के और किसी हिस्से में जाने की मनाही नहीं थी। जो लोग टॉयलेट का उपयोग करते थे वे ही उसे साफ़ क्यों नहीं करते थे, ये चीज़ आप चर्चा करिए कि उन्हें ही तो साफ़ करना चाहिए जो लोग टॉयलेट करते थे। तो वो टॉयलेट साफ़ इसलिए नहीं करते थे क्योंकि उस समय जो है टॉयलेट को साफ़ करना क्या माना जाता था, गंदा काम माना जाता था। नेक्स्ट है कि क्या तुम्हारे घर में टॉयलेट है उसे कौन साफ़ करता है, तो हाँ मेरे घर में टॉयलेट है और उसे हम लोग में से ही साफ़ करते हैं लोग। और भी बदलाव बहुत हुए। तो मेरे दो बेटे और एक बेटी उसी घर में पैदा हुए। समय कैसे बीतता गया पता ही नहीं चला। बच्चों की पढ़ाई पूरी हो गई। पंद्रह साल पहले हमने बेटी सिमी की शादी पलवल में कर दी। जब राजू की शादी की बात चली तो सभी लोगों को लगा कि नई दुल्हन के आने से पहले पूरे घर को पक्का करा लें।
तो देखिए चीज़ें कैसे कैसे बदली। पहले कच्चा घर था, फिर कच्चे घर में एक रूम और बढ़ा, देन फिर पक्का पूरा घर हो गया, है ना। अब आगे बात करते हैं। तो देखिए तब तक हमारे गांव में पक्की ईंटों का चलन शुरू हो चुका था, इसलिए दीवारों पर पक्की ईंटें बनवाई और छत पर लेंटर डलवा दिया। फर्श भी मार्बल के दाने और सीमेंट से पक्का बनवा लिया। टॉयलेट भी ऐसा था कि इंतजाम कर रखा था कि मलमूत्र पाइपों से बाहर निकल जाए। रसोई घर पहले से बड़ा करवाया। राजू की बहू अब बैठकर मिट्टी के चूल्हे पर नहीं बल्कि खड़े होकर गैस स्टोव में खाना बनाती है। अब देखिए अब और भी विकास हुआ। देखिए नई नई चीज़ें। तो मेरे छोटे बेटे मोन्टू की जब नौकरी लगी तो वह दिल्ली जाकर बस गया। अब उसका पूरा परिवार दिल्ली में ही रहता है। मैं और सुमन कभी मोन्टू के पास दिल्ली में रहते हैं तो कभी राजू के पास सोहना में। ठीक है, तो सोहना कहाँ बताया था मैंने? हरियाणा में है। मैं सोहना से जब दिल्ली जाता हूँ तो रास्ते में गुड़गांव शहर पड़ता है जो कि यूपी में है। तो मेरे देखते ही देखे देखते इतने सालों में यहाँ कितनी सारी बड़ी बड़ी इमारतें बन गई और वे भी कितनी ऊंची ऊंची। तो कुछ साल पहले राजू ने दोबारा टॉयलेट बनवाया। उसने बाथरूम में रंगीन टाइल्स भी लगवा ली और नहाने के जगह पर फिजूल इतना पैसा जो है वो खर्च किया। अब मैं सत्तर साल का हूँ। इतने सालों में मैंने अपने घर में ही कितने बदलाव देखे। पता नहीं मेरे पोता पोती बड़े होकर कहाँ रहना चाहेंगे और कैसा होगा उनका घर। पता नहीं डेरा गाजी खां में अब कैसे मकान होंगे, मेरे सभी दोस्त भी कहाँ होंगे, ये चीज़ें वो सोच रहा था। तो देखिए क्वेश्चन है कि तुम्हारा अपना मकान किन किन चीज़ों से बना है। तो हमारा अपना मकान सीमेंट, बालू, लोहे की छड़ों और लकड़ी से बना है। तो पता करो तुम्हारे दोस्त के मकान किन किन चीज़ों से बना है, तो उसी चीज़ से बना है जिस चीज़ से हमारा मकान बना है। तो ये है कि देखिए तुम्हारे अनुसार चेतन दास के पोता पोती बड़े होकर कैसे मकान में रहेंगे, तो वो लोग भी सीमेंट और लोहे की बनी बहुमंजिलों की इमारतों में रहेंगे। तो अब ये क्वेश्चन आ रहा है कि तुम बड़े होकर कहाँ और कैसे मकान में रहना पसंद करोगे। तो मैं तो बड़ी होकर महानगर जैसे बहुमंजिली इमारतों में रहना पसंद करूँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुमने अपने दादा दादी या बड़ी उम्र के किसी भी बड़े व्यक्ति के बचपन के समय मकान बनाने में इस्तेमाल हुई चीज़ें लिखी हैं, तो क्या उनमें से कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें तुम्हारा जो है घर बनने में इस्तेमाल हुई है? तो हाँ, ऐसी चीज़ें हैं जैसे ईमेंट ईंट हुआ, सीमेंट हुआ, लकड़ी हुई, तो इन सब चीज़ों का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुम्हारे यहाँ लकड़ी का काम करने वाले लोगों को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? बढ़ई। क्या कहा जाता है? बढ़ई। तो देखिए अब लिखा है कि काम, औजार और किस नाम से बुलाया जाता है इन्हें। तो देखिए मान लीजिए सीमेंट तथा बालू को मिलाने का काम है, तो ये किस औजार से होता है? ये होता है कुदाली से। और किस नाम से बुलाया जाता है इन्हें? तो इन्हें बुला बुलाया जाता है राज मिस्त्री।
ठीक है, नेक्स्ट काम है पाइप लगाने का। तो पाइप लगाने का काम किससे होता है? पाइप कटर और हथौड़ी से। उसे क्या कहते हैं? प्लम्बर। ठीक है, नेक्स्ट काम है कि बिजली के तारों और उपकरणों को उपकरणों को लगाना। तो इसमें क्या क्या औजार लगते हैं? तार लगता है, पेचकस लगता है, पिलास लगता है, और इन्हें किस नाम से पुकारा जाता है? बिजली मिस्त्री। तो देखिए ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है कि देखिए साठ सालों में चेतन दास के मकान बनाने में जिन जिन चीज़ों का इस्तेमाल हुआ उनके सही क्रम लिखिए। तो देखिए इस मकान में पहला मकान जो था उसमें क्या क्या यूज़ हुआ? मिट्टी, बांस, खर और रस्सियाँ। नेक्स्ट नंबर में आते हैं, फिर क्या यूज़ हुआ? लकड़ी, नट बोल्ट, बांस और लोहे की पाइप, लोहे की पाइप। नेक्स्ट तीसरे नंबर पे क्या यूज़ हुआ? तो सीमेंट, बालू, लोहे की छड़ और क्या? लकड़ी। और चौथे नंबर पे क्या यूज़ हुआ? सीमेंट, बालू, लोहा, प्लास्टिक और संगमरमर। तो क्या क्या यूज़ हुआ? संगमरमर और सीमेंट, बालू, लोहा और और क्या? प्लास्टिक। तो ये सारी चीज़ें जो है चेंजेस आई हैं। तो देखिए चार जो है चार तरह के बदलाव आए और आगे भी आने वाले समय में जो है बदलाव आते रहेंगे। तो इस प्रकार जो है वो बदले हैं घर। तो देखिए इस पार्ट का ये सार निकला कि जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था, दैट मीन्स कि जब हमें स्वतंत्रता मिली तो भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था। तो क्या हुआ कि जो लोग पाकिस्तान जाना चाहते थे वो पाकिस्तान चले गए और जो लोग भारत आना चाहते थे तो वो भारत वाले पोर्शन में आ गए। लेकिन क्या हुआ कि उन्हें जो है वो घर इस्टेब्लिश करना हुआ। तो क्या हुआ, पहले तो है कि आ, पहले जो है किसके किसके घर बनाए जाते थे? पहले मिट्टी, बांस, खर और रस्सियों के घर बनाए जाते थे। फिर थोड़ा बदलाव हुआ तो क्या हुआ, लकड़ी, नट बोल्ट, बांस और लोहे की पाइप के घर बनाए गए। फिर थोड़े और चेंजेस हुए तो क्या हुआ, सीमेंट का प्रयोग होने लग गया, बालू, लोहे की छड़ और लकड़ी का प्रयोग होने लग गया। फिर क्या हुआ कि सीमेंट, बालू, लोहा, प्लास्टिक और संगमरमर का प्रयोग होने लग गया। और जैसे जैसे वक्त बीतता जाएगा टेक्नोलॉजी और बढ़ती जाएगी और और भी चेंजेस होते जाएंगे घरों में। तो यही था इस चैप्टर का सार। कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाभान्वित हो सकें। तो थैंक यू वेरी मच.